दोस्तों, अगर आप इंडिया के हैं और इन सऊदी अरब या गल्फ़ के किसी भी कंट्री में आप वर्क कर रहे हैं तो देखिए अगर आपके पास मोबाइल है और मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर का जो ऑप्शन आता है, अगर आप उसको ओपन करते हैं तो बहुत सारा एप्लीकेशन इंडिया का आपको यहाँ देखने के लिए नहीं मिलेगा। मगर यहाँ पे मैं देखिए आपको दिखा सकता हूँ कि google pay जो है मुझे इंडिया का ये सॉफ्टवेयर है पेमेंट के लिए, यूपीआई पेमेंट के लिए। हम सऊदी अरब में भी हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं सर्च कर रहा हूँ तो मेरा गूगल प्ले स्टोर पर google pay भी आ जा रहा है, ठीक है। तो ये कैसे किया मैंने, कैसे सेटिंग किया कि ये सारा जो है एप्लीकेशन इंडिया का कोई भी एप्लीकेशन हम यहाँ पे सर्च करेंगे तो आ जाएगा। तो अगर आपका ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपने सही वीडियो को क्लिक किया है। तो मैं इस वीडियो में डिटेल में बात करूंगा और बताऊंगा कि आप कैसे सेटिंग करेंगे ताकि आपको भी ये सब ऑप्शन यानी इंडिया का कोई भी एप्लीकेशन आप सऊदी अरब में या फिर गल्फ के किसी भी कंट्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, सिंपली एक तरीका मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, उसको आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो को ज़रा भी स्किप मत करिएगा। अगर आप सच में सीखना चाहते हैं कि आप अपने मोबाइल का जो है सेटिंग कैसे चेंज करना है तो मैं इस वीडियो में बोलूँगा आपको कि आप लास्ट तक बने रहें। तो देखिए यहाँ पे मैं गूगल प्ले स्टोर को पहले ओपन कर लेता हूँ। देखिए एक चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा कि गूगल प्ले स्टोर को पहले अपडेट कर लीजिएगा। तो अब अपडेट कैसे चेक करिएगा, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे, यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, उसको क्लिक करेंगे तो देखिए अपडेट का ऑप्शन यहाँ पर आएगा। तो जितना भी सारा अपडेट एप्लीकेशन के लिए बोलेगा यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं इतना सारा एप्लीकेशन मुझे अपडेट करने के लिए बोल रहा है, तो हो सकता है इसमें गूगल प्ले स्टोर भी आपका आएगा तो उसको अपडेट कर लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी बहुत भाई लोग को ये प्रॉब्लम हो सकती है या ये सोच सकते हैं कि ये तो फोटो दिखा रहा होगा, इसी बेवकूफ़ बना रहा। तो देखिए मैं यहाँ पे लाइव जो है google pay download करके दिखा सकता हूँ आपको कि देखिए सर्च बार में अगर google pay हम लिखते हैं तो google pay आ जाता है।
तो देखिए यहाँ पे मैं गूगल प्ले स्टोर पे google pay सर्च कर लेता हूँ, इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है। इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो है डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। अब थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे तो देखिए डाउनलोड भी हो रहा है। मगर यहाँ पे मैं ये बताने वाला नहीं हूँ कि डाउनलोड कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो सेटिंग्स बताने वाला हूँ उसको आप ध्यान से बस देखिए, ठीक है। अब जो है मेन सेटिंग स्टार्ट होता है। पहला जैसे मैंने बताया कि आप गूगल प्ले स्टोर को अपडेट कर लेंगे। अब यहाँ पे दूसरा सेटिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, देखिए फिर से अपने गूगल प्ले स्टोर के प्रोफाइल में चले जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन है, इसको जो है क्लिक कर देना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ ऑप्शंस निकल के सामने आएगा। यहाँ पे जनरल का एक ऑप्शन ऊपर ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा, उसको जब क्लिक करेंगे उसमें एक option account and device preference का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इसको देखिए यहाँ पे ये वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे ही क्लिक करेंगे आपको, आप थोड़ा सा नीचे गौर करेंगे तो देखिए यहाँ पे कंट्री एंड प्रोफाइल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे कंट्री एंड प्रोफाइल्स वाले ऑप्शन में इंडिया और मेरा नाम लिखा हुआ है और ग्रीन टिक लगा हुआ है। तो मतलब कि मैंने यहाँ पर जो है अपना कंट्री यहाँ पे चेंज किया है, ठीक है। इंडिया और मेरा नाम लिखा हुआ है, ग्रीन टिक लगा हुआ है। बस उसी के नीचे आप देखेंगे switch to the Saudi Arabia play store. अगर हम इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं इस ऑप्शन पर, तो क्या होगा कि फिर से मेरा प्ले स्टोर सऊदी अरबिया का हो जाएगा और यहाँ पर फिर से एप्लीकेशन जो है इंडिया का कोई भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर जो है पहले मेरा जो ऑप्शन आ रहा था switch to India play store, तो मैंने switch to India play store के ऑप्शन पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है मेरा प्ले स्टोर जो है इंडिया में कन्वर्ट हो गया, इंडिया का चेंज हो गया और अब हम यहाँ पे सारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर पा रहे हैं। अभी यहाँ पे स्विच टू सऊदी अरबिया कर देते हैं तो फिर से एप्लीकेशन सारा गायब हो जाएगा। जो सऊदी अरबिया में वैलिड है, मतलब अप्लीकेबल है, जो अलाउ है एप्लीकेशन, वही डाउनलोड कर पाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो अब, अब यहाँ पे क्या है कि अगर आपका ये ऑप्शन आ रहा है तो आप ये ऐसा सेटिंग कर लेंगे, और अगर ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं ये भी बता दूंगा। अगर आप कमेंट करेंगे मैं बहुत सारा कमेंट पढ़ूंगा, अगर कमेंट ज़्यादा आएगा कि इस पे वीडियो बनाइए तो मैं वो भी वीडियो बना के दे दूंगा कि यहाँ पर जो है इंडिया का कंट्री, मतलब कंट्री चेंज कैसे करना है। जैसे यहाँ पर अभी आप, हो सकता है आप अगर अभी चेक करेंगे तो आपका सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरबिया लिखा रहा होगा, ठीक है। तो आप अगर कमेंट करेंगे तो मैं वो भी वीडियो बना दूंगा कि आप कैसे यहाँ पर अपना कंट्री चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इंडिया भी है, सऊदी अरबिया भी है। अगर हम सऊदी अरबिया कर देते हैं तो सऊदी अरबिया का प्ले स्टोर हो जाएगा, इंडिया किए हुए हैं तो इंडिया का मेरा प्ले स्टोर है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं, इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इस तरह का वीडियो हमेशा अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। Thank you.